Hello Friends, Welcome to my channel Savvy Way and Today I am here with the Ganga River System मैं आप लोगों के लिए Ganga River System लेकर आई हूँ और मैं ये सब भी बताऊंगी कि Ganga कहां से originate होती है उसकी Tributaries कहां से originate होती है कहां पर वो गिरती है, कहां पर उनका mouth है The river originate from where and where it falls और ये भी बताऊंगी कि कौन से cities Ganga पर पढ़ती है वो कौन से state से pass होती है उसकी Tributaries कौन से state से pass होती है I will tell you people about the cities falling on the river Ganga and on its Tributaries and the states through which these rivers passes और कौन कौन से state से ये जाएंगी साथ में और सभी चीज़े बताएंगे discuss करेंगे कि कौन से river valley projects है इन पर what are the river valley projects located on the river Ganga and its Tributaries सब कुछ discuss करेंगे जो भी questions यहां से पूछे जाएंगे इस lecture के बाद आप सारे cover करने के लिए तयार रहेंगे the questions will be asked from this section you will be able to answer all the questions regarding the Ganga river system and its Tributaries I have covered in detail each and everything तो चले start करते हैं चले start करते हैं Ganga से let's start with the river Ganga Ganga की हमारी दो Tributaries हैं जिन से मिलकर Ganga बनती है पहले है हमारी भागी रती फिर है हमारी अलकनन्द Ganga is made up of two Tributaries namely भागी रती एंड अलकनन्द भागी रती हमारा गोमुख Glacier उत्तरकाशी से निकलती है और अलकनन्द हमारा शतोपत Glacier बदरी नाथ से निकलती है भागी रती ओरिजनेट फॉम दा गोमुख Glacier उत्तरकाशी डिस्ट्रिक एंड अलकनन्द ओरिजनेट फॉम दा शतोपत Glacier बदरी नाथ ओल अफ दीज ग्लेशियर आर लाए इन दा जसकर रेंजिस यहाँ पर हमारे जसकर माउंटेन है जसकर रेंजिस है और सारे ग्लेशियर जसकर रेंजिस में ही लाए करते हैं भागी रती के अब हम हाइड्रो एलेक्टरिक प्रोजेक्ट को डिसकस कर लेते हैं यहाँ पर भागी रती पर दो hydroelectric projects है, let's discuss the hydroelectric projects of the भागी रथी रीवर, there are two hydroelectric projects on the भागी रथी रीवर, one is टीहरी डैम, टीहरी डैम हमारा भागी रथी पर है, और इसकी एक ट्रिब्यूटरी है, भीलांगना, वो भी इसमें contribute करती है, टीहरी डैम is on the भागी रथी रीवर, and भीलांगना also contribute in this, second is कोटेश एक दूसरा है हमारा कोटेश वर प्रोजेक्ट, ये भी हमारा भागी रथी रीवर पर है, second is कोटेश वर प्रोजेक्ट, which also lies on the भागी रथी रीवर, in the उत्राखन, अलकनन्दा और भागी रथी, मिलकर देप्रयाग पे गंगा बनाती है, यहां से हमारी गंगा ओरिजनेट होती है, दा अलकनन्दा रीवर एंड भागी रथी रीवर, meet at देप्रयाग to form the river गंगा, अब गंगा यहां से माउंटेन से चलते हुए, रिशी केश से होते हुए, हरिद्वार आती है, गंगा ट्रेवर्स थ्रू दा माउंटेन, रीच रिशी केश, एंड देन हरिद्वार और हरिद्वार में गंगा, hills को छोड़कर, plain पे आ जाती है, इन दा हरिद्वार, गंगा leaves the hilly area and enters into the plains, इन दा उत्राखंड, उत्राखंड को छोड़कर फिर गंगा, UP में enter करती है, उत्राखंड पहला state हो गया, जहां से गंगा आती है, second state हो गया, UP, after leaving उत्राखंड, गंग गंगा enters into the उत्राखंड, उत्राखंड is the first state of the गंगा, and उत्राखंड is the second state, where गंगा travels, फिर गंगा, UP में आगे बढ़ती है, जैसे जैसे आगे बढ़ती है, तो कन्नौज पे, एक इसकी left bank tributary, राम गंगा कन्नौज पे इससे मिल जाती है, one of the left bank tributary of the गंगा, meet गंगा at कन in the उत्रप्रदेश, फिर गंगा आगे चलती है, कानपूर पहुचती है, then गंगा traverse in the UP and reach the कानपूर, और कानपूर में ही सबसे ज़्यादा वेस्ट गंगा में डाला जाता है, industrial effluents गंगा में डाले जाते है, it's कानपूर, and गंगा is polluted mostly here in the कानपूर, all the industrial effluents and waste is released in the गंगा river in कानपूर रीजन, फिर गंगा और आगे बढ़ती है और अलाबाद पहुचती है कानपूर के बाद, गंगा traverse more in the उत्रप्रदेश and reaches अलाबाद, one of the right bank tributary namely यमना, यमना जो है गंगा की right bank tributary है और ये अलाबाद में मिल जाती है, यमना meet गंगा at अलाबाद, it is the one of the most important and the longest tributary of the गंगा, गंगा की ये सबसे important और सबसे लंबी tributary है और ये right bank tributary है, अलाबाद को इसलिए प्रियाग भी कहते हैं, अलाबाद is also called प्रियाग, देखिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना भूल गई, राम गंगा पर भी उत्राखंड में एक प्रोजेक्ट है hydroelectric project वो राम गंगा नदी के नाम से ही जाना जाता है, there is one of the most popular hydroelectric project on the राम गंगा river in the उत्राखंड में, it is called राम गंगा प्रोजेक्ट, फिर अलाबाद से आगे बढ़ते हुए, गंगा थुड़ा नौर्थ टर्न लेती है और वारा नसी पहुचती है, now गंगा ट्रेवर्स राम अलाबाद, towards the वारा नसी, by taking a northward turn, फिर उसके बाद गंगा आगे बढ़ती है, तो गंगा की एक left bank tributary, गोमती, उससे मिल जाती है वारा नसी के पाद सी, one of the left bank tributary of the गंगा, namely गोमती, meet गंगा नियर वारा नसी, यही पर हमारा जहां पर गोमती मिलती है, गंगा से ए पर गंगा यहां से आगे बढ़ती है, यूपी को छोड़ देती है और natural boundary बनाती है, यूपी बिहार के बीच में थोड़ी सी, गंगा move towards बिहार, leaving यूपी, and make a natural boundary between यूपी और बिहार, जैसे ही गंगा बिहार में एंटर करती है और आगे बढ़ती है, तो उसकी एक गंगा एक left bank tributary, घागरा, गंगा से चपरा में मिल जाती है, when गंगा enters the बिहार, one of the left bank tributary of गंगा, namely घागरा, meet गंगा at the चपरा, थोड़ा सा आगे बढ़ने के बाद, आरा में, गंगा की एक right bank tributary, सोन, गंगा से मिल जाती है, पतना के पास, traveling a little more, one of the right bank tributary, namely सोन, meet गंगा at आरा, आरा पर मिल जाती है, नियर पतना, गंगा फिर पतना से होते हुए आगे जाती है, पतना important city है, जो गंगा के bank पर पढ़ती है, then गंगा traverse ahead through पतना, and पतना is the important city on the bank of the river गंगा, पतना से थोड़ा आगे चल कर सोन पर में, गंगा की एक important left bank tributary, गंड़क उससे मिल जाती है, नियर पतना, इन सोन पर, one of the important tributary of गंगा, नेमली गंड़क, meet the गंगा, in the सोन पर region, फिर गंड़क tributary पर हमारा एक hydroelectric project है, जो बिहार में ही पढ़ता है, उसका नाम गंड़क project ही है, गंड़क river के नाम से ही है, देर is a hydroelectric project on the गंड़क river, with the name of the river only, the name of the project is गंड़क गंड़क project, this project lies in बिहार, फिर गंगा बिहार में आगे चलती है, और अपनी एक important left bank tributary कोशी से मिलती है, कुड़सेला region में, then गंगा further move ahead in the बिहार and meet its one of the important tributary, namely कोशी, in the कुड़सेला region, there is also a hydroelectric project on the कोशी river, कोशी river पर भी एक hydroelectric project है, कोशी river के नाम से ही, namely कोशी project, और फिर गंगा बिहार को छोड़ते हुए आगे बढ़ती है, और जारकंड और बंगाल के बीच में natural boundary बनाती है, तो third state हमारा हो गया बिहार, और fourth state हो गया हमारा जारकंड and fifth हो गया बंगाल, then गंगा traverse ahead and make the natural boundary between the बिहार and the जारकंड, So, बिहार was the third state, जारकंड is the fourth state and बंगाल is the fifth state, through which river गंगा passes, फरक्का से, वेस्ट बंगाल में enter करने के बाद, फरक्का से गंगा दो पार्ट में divide हो जाती है, एक पार्ट बंगलादेश में enter कर जाता है और पदमा के नाम से जाना जाता है, और दूसरा पार्ट वेस्ट बंगाल में रहता है और हुगली के नाम से जाना जाता है, फ्रॉम दफरक्का, गंगा इस डिवाइड इंटो टू पार्ट्स, टू डिस्टिबुटरी, वन डिस्टिबुटरी एंटर दा बंगलादेश, एंड कॉल पदमा, अधर डिस्टिबुटरी, एंटर दा, अधर ड bank tributary मिलती है जिसका नाम है दामोदर रीवर, the distributory, हुगली रीवर traverses through the Kolkata city, Kolkata is the important city located on the bank of the हुगली रीवर and the हुगली रीवर meets its important right bank tributary namely दामोदर river in the हावडा region, हावडा region है यह और यहाँ पर यह दामोदर नदी से मिलती है, जो की इसकी एक right bank Tributory है फिर मिलने के बाद यह एंटर करती है Bay of Bengal को Bay of Bengal से एंटर करने से पहले यह सुंदर्बन डेल्टा बनाती है दा गंगा रीवर फॉल्स इंदा Bay of Bengal and makes the सुंदर्बन डेल्टा सुंदर्बन डेल्टा सार फेमस फॉर इट्स सुंदरी ट्री के लिए बहुत ज्यादा फेमस है सुंदर्बन डेल्टा यह यही पर मिलते है और बैंगोल टाइगर के लिए भी एटिश बेंगोल टाइगर सुंदर्बन डेल्टा अर लार्जेस डेल्टा ओफॉल्ड वर्ल्ड की यह सबसे बड़े डेल्टा है जो गंगा रीवर बनाती है यहाँ पर रिच मैंग्रूव हर तरह के मैंग्रूव पाई जाते हैं सॉल्ट लविंग मैंग्रूव और मैंग इसटब सुवियों सोफ निथैंताइज एंस स्कॉल knots jejare vờ सिर्जेक्ट्र संस्सक्षीट है जया है वाकुल्य efficacy होते हैं धामोडर रीजए हैं प्रोजेक्ट जहारखंड में दामोदर नदी पर ही है माइथुन प्रोजेक्ट इस ओन दामोदर रीवर ओनली इन जहारखंड और पंचेट हिल प्रोजेक्ट इस ओन दामोदर रीवर इन वेस्ट बेंगॉल तिलाया प्रोजेक्ट इस ओन दा ट्रिब्यूटरी ओफ दामोद here and I will discuss its tributaries in detail, their source, their origin, the city is located on those where they discharge into the Ganga, ये सब चीजे में next में discuss करूँगे, नेक्स वीडियो में अगर आपको ये तरीका पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजे, शेर कीजे, सब्सक्राइब कीजे, थैंक यू सो मच फ्रेंड्स